हे गाइस, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं problem in home page redirection. जैसा कि मैंने आपको बताया था कि हम आगे वीडियो में बात करेंगे एरर के बारे में। जैसा कि आप देखेंगे अभी तक चल रहा था ग्रोसरी शॉप Django प्रोजेक्ट, जहाँ पे हमने हर एक टॉपिक पे देखा जो कि हमने बोला था कि जिसको कवर करेंगे इस Tutorial में, तो हमने हर एक टॉपिक को देखा। और यहाँ पे अब जो एरर आपको मिलने वाले हैं उस एरर को हम यहाँ पे देखेंगे। एरर ग्रोसरी शॉप, ये दूसरा टाइटल हो गया हमारा, जिसके नीचे आपको सारे एरर मिलने वाले हैं। आ, कुछ एरर ऐसे हैं जो आ, हमारे सब्सक्राइबर पूछ रहे हैं हमसे कि ये एरर का क्या मतलब है या तो ये एरर क्यों आ रहा है, तो मैं उनको एक एक करके सारे एरर पे एक्सप्लेन करूंगा। तो आज का जो हमारा एरर है वो है यूजर होम पेज रिडायरेक्शन। अभी तक आप देख रहे हैं इस इमेज को अगर मैं ओपन करूं तो जब हमारा पेज ओपन होता है इस यूआरएल से तो ये this is home page दिखता है। इसका क्या रीज़न है कि ये होम पेज क्यों दिख रहा है, या तो क्या मिस्टेक हो गई थी। क्योंकि अगर आप प्रोजेक्ट बना रहे हैं तो सबसे पहले आपको एरर आना चाहिए और एरर से आपको सीखना चाहिए कि ये एरर क्यों आ रहा है, है ना। तो अभी हमारे पास this is home page जो आ रहा है ये क्यों आ रहा है, इसको हम सॉल्व करेंगे। और दूसरा एरर भी आपको मिलता जुलता दिख रहा है, बट आप अगर यहाँ की यहाँ पे आप नेविगेशन बार पे चेक करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि इसका नेविगेशन बार में लॉगिन, साइन अप और एडमिन लॉगिन है, यानी कि ये लॉगिन से पहले का पेज है और ये लॉगिन के बाद का पेज है, है ना। ये लॉगिन के बाद का पेज है क्योंकि यहाँ पे माई कार्ट है और एक यूज़र का प्रोफाइल देखने के लिए भी ऑप्शन है। पर इसको मैंने नेम क्या दिया है आप देखेंगे, इसका नेम है इस पेज पे एडमिन होम पेज रिडायरेक्शन, यानी कि जब हम एडमिन के होम पेज पे भी जाना चाहते तो भी ये प्रॉब्लम हो रही, या तो वहाँ से वापस यहाँ आ जा रहे तो प्रॉब्लम हो रही। जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, मैं इसे क्लोज करता हूँ और मैं अपने प्रोजेक्ट पे चलूँगा। आप देखेंगे यहाँ पे जैसे ही मैं फर्स्ट ये लिंक पे ओपन किया तो कोई भी अगर आएगा तो सबसे पहले लिंक पे ही क्लिक करेगा। जैसा कि आप यहाँ पे जाएंगे और टर्मिनल पे हम रन करेंगे python manage dot P Y run server. तो सबसे पहले मैं ये ब्रेक करता हूँ, उसके बाद मैं python manage dot P Y run server run करूँगा। <clears throat> तो जो फर्स्ट लिंक मिलेगी मुझे ये मिलेगी, और इस पर क्लिक करने पे क्या आता है, ये आता है this is home page. तो मुझे क्या करना है कि यहाँ से आपको रिडायरेक्ट होके इस पे आना चाहिए, क्योंकि ये आपका होम पेज है, ना कि वो वाला होम पेज। मतलब कि यहाँ पे डायरेक्ट टाइटल मेन वाला ओपन होना चाहिए, ये होम वाला नहीं होना चाहिए। अभी जैसे कि हम देखेंगे यहाँ पे अगर मैं प्रोफाइल पे भी क्लिक करूँगा तो एक एरर आ रहा है, user profile matching query doesn't exist. इसका सबसे बड़ा रीज़न है कि अभी जो लॉगिन यूज़र है वो एडमिन यूज़र है और हम ट्राई कर रहे हैं किसके साथ, हम ट्राई कर रहे हैं एडमिन यूज़र के साथ, इसलिए ये एरर आ रहा है। तो ये सारे एरर पे हम बात करेंगे कि ऐसा क्यों एरर आया, यहाँ पे यूज़र प्रोफाइल मैच नहीं कर रहा क्योंकि हम एडमिन यूज़र का कोई यूज़र प्रोफाइल ही नहीं दिए, एडमिन यूज़र का कोई प्रोफाइल बनाते ही नहीं, जिसकी वजह से ये एरर आ रहा। तो हम इन सब एरर से कैसे बचेंगे, इन सब एरर को हम कैसे सॉल्व करेंगे, ये सब मैं बात करने वाला हूँ। सबसे पहले मैं इसे सॉल्व करता हूँ कि दिस इज़ होम पेज जो आ रहा है ये क्यों आ रहा है, ये क्यों नहीं आ रहा। डायरेक्ट ये आना चाहिए, भले ही मैं इस लिंक पे भी क्लिक करूँ, इस पे भी क्लिक करूँ, फिर भी वो यही एरर आना चाहिए, सॉरी वो मेन पेज ही आना चाहिए। इस पे भी क्लिक करें तो डायरेक्ट। तो क्या है इसमें प्रॉब्लम है देखते हैं। यहाँ पे देखेंगे तो हमने दो चीज़ें बनाई, एक होम एक इंडेक्स, दो पेज बनाया। तो जो हमारे लिंकिंग में है यूआरएल पे जाएंगे और यूआरएल पे चेक करेंगे कि एक जो है वो बिना किसी नाम का यूआरएल है, मतलब कि ये हमारा मेन यूआरएल था, ये होम वाला यूआरएल। यहाँ पे आपका इस पे जैसे ही क्लिक करते हैं तो यहाँ कुछ भी मत लिखो तो ये खुल जाएगा। एक जो है वो मेन के नाम से है, ये मेन वाला यूआरएल, एक ये यूआरएल, एक मेन वाला यूआरएल। तो तो इस फंक्शन का नाम क्या है, मेन है। अगर मैं जाऊँ यहाँ पे और मेन सर्च करें तो ये मेन, ये हमारा मेन वाला यूआरएल है, जहाँ पे कैरोजल वगैरह को हमने ऐड किया था और हमने कैरोजल को शो करवाया था। तो यहाँ पे कैरोजल ओपन होकर के आना चाहिए जैसे ही हम इस पर क्लिक करें, जैसे ही हम मेन लिंक पे क्लिक करें जो कि हमारे टर्मिनल पे आता है, ये वाले लिंक पे, इस पे जैसे ही क्लिक करें तो ये हमारा होम पेज खुलना चाहिए। जबकि ये खुल क्या रहा है, दिस इज़ होम पेज ऐसा लिख के कुछ आ रहा है, दिस इज़ होम पेज, ये तो ये नहीं आना चाहिए। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, दो तरीका है, एक एक तो आप पूरा का पूरा एच टी एम एल ही चेंज करके इसमें डाल दो, ठीक है, या तो आप पूरे फंक्शंस को ये कॉपी करके यहाँ पे डाल दो ताकि वो यहाँ पे खुल जाए, पूरे एच टी एम एल के सेक्शंस को ही चेंज कर दो। पहला मैं करके दिखाता हूँ, जैसे कि आ, हम यहाँ क्या करेंगे, मैंने कॉपी कर दिया इसे और यहाँ मैंने इसे पेस्ट कर दिया, तो देखेंगे मैंने पूरा होम का फंक्शन ही चेंज कर दिया, एच टी एम एल वगैरह सब चेंज कर दिया, हर एक चीज़। देखेंगे रेंडर भी कुछ और ही करवा रहे हैं ताकि मेरा जो होम पेज हो वो डायरेक्ट वहाँ से खुले, पहली चीज़। तो मैं क्या करूँगा यहाँ पे, जैसे ही आप रिफ्रेश करेंगे तो आप देखेंगे डायरेक्ट ये यहाँ पे होम पेज खुला। वापस से मैं ट्राई करता हूँ, जैसे कि मैंने आपको दिखाया था कि इस लिंक पे क्लिक करने पे होना चाहिए, मैं लिंक पे क्लिक कर रहा हूँ और ये वापस से होम पेज पे आ गया। तो पहला चीज़ हुआ कि मैंने पूरा कंटेंट बदल दिया। दूसरा ऑप्शन कि इस पेज पे अगर हम कंटेंट ना बदलते तो क्या करते, अगर मैं कंट्रोल जेड करूँ तो मुझे पता है कि मुझे कहाँ भेजना है, है ना, कि अगर इस पेज पे आए, अगर मैंने मान लिया कि होम बना दिया और इस पर कॉल हो रहा, तो हमें क्या करना है, किस पेज पे रिडायरेक्ट करना है। तो हमारे पास दो तरह के यूज़र हैं, एक तो यूज़र तीन तर, तीन टाइप के हैं। एक तो हमारे पास यूज़र लॉगिन रहता है तब सिंपल यूज़र, एक एडमिन यूज़र लॉगिन होता है तब, और एक होता है कि जब कोई लॉगिन नहीं होता। तीन चीज़ें होती है। तो हम क्या करेंगे, इन तीन चीज़ों को दो तरीके से बात करेंगे। पहले तो मैं क्या करूँगा कि यहाँ पे आ, जो स्टाफ यूजर है, जो हमारा एडमिन यूजर है, उसे कैच करेंगे। मैं लिखूंगा request dot user dot is staff, इस तरह से मैंने स्टाफ लिखा। तो जो भी हमारे स्टाफ यूजर होंगे उनको मैं क्या करूँगा, रिटर्न रिडायरेक्ट क्या कर दूंगा। अगर एडमिन यूजर है तो आपको कहाँ करना है, डैशबोर्ड वाले पेज पे, एडमिन डैशबोर्ड पे। तो हमें सर्च करना है कि एडमिन डैशबोर्ड के नाम से यूआरएल है कहाँ पे है। तो ये देखेंगे एडमिन डैशबोर्ड का यूआरएल है ना, तो मैं इसे कॉपी करूँगा और रिडायरेक्ट वाले सेक्शन में डाल दूंगा यहाँ पे सिंगल कोट में। <coughs> तो अगर कोई, अ, एड, एडमिन यूज़र अगर बीच में आ गया तो हम उसके लिए क्या करेंगे, request dot user dot is staff, मतलब जो हमारा रिक्वेस्टेड यूज़र है वो स्टाफ है क्या, अगर वो स्टाफ है तो वो कहाँ चला जाएगा, एडमिन डैशबोर्ड पे। इससे क्या होगा, हमारा सेकंड एरर सॉल्व हो जाएगा। जैसे कि अभी मैं इस पर रिफ्रेश करूँगा और ये एक एडमिन यूज़र है तो कहाँ चला गया, एडमिन डैशबोर्ड पे चला गया ऑटोमेटिक। हमने कुछ भी नहीं किया। अगर मैं आपको फिर से दिखा दूं, अगर मैं इस पर क्लिक करूंगा तो ये ऑटोमेटिक एडमिन डैशबोर्ड पे जाएगा, क्योंकि इसे पता है कि ये एक एडमिन यूज़र है तो इसे एडमिन वाले पेज पे भेज रहा। तो हमारा एक एरर सॉल्व हो गया कि हम किस तरह से उसे एडमिन वाले पेज पे डायरेक्ट भेज दिए। अब वापस से अगर आप बैक करके इस पे जाते हो तो भी आप वापस से इस पे चले जाओगे। जैसे मैंने इसको क्लिक किया और हम इसे बैक करेंगे और इस पर रिफ्रेश करेंगे। वन मिनट, ये मेन वाले सेक्शंस पे हमने ऐड नहीं किया है। अगर मैं मेन वाले सेक्शन पे ऐड करूं, यहाँ पे दो पेज है जो कि मेन को भी ओपन कर रहा है और एक ये भी। तो मैं क्या करूँगा, दोनों वाले सेक्शन पे डाल देता हूँ, मेन वाले पेज पे भी, ये रहा। और यहाँ पे रिफ्रेश किया तो देखेंगे यहाँ पे एडमिन डैशबोर्ड पे आ गए। ठीक है, तो वो उस पेज पे जाएगा ही नहीं, तो आपको यूआरएल से मतलब नहीं है। अगर आप यूआरएल डालेंगे तो वहाँ चला जाएगा, बट हम इन सबको सॉल्व करेंगे कि उस यूआरएल पे भी जाए तो ना जाए। पर हम सबसे पहले ये देखेंगे कि जो हमारा मेन उस पे जा रहा था अब उस पे नहीं जा रहा, अब किसी भी एंगल से वो नहीं जा रहा। अगर हम बैक कुछ भी कर रहे हैं तो ये यहीं पे आ रहा है। तो सबसे पहले मैं इसे लॉग आउट करता हूँ। जैसे लॉग आउट किया तो आप देखेंगे वापस से ये मेन पेज पे आ गया। तो इस तरह से क्या हुआ कि दोनों एरर सॉल्व हो गई। पहला तो ये दिस इज होम पेज की लिंक पे क्लिक करें तो यूज़र वाला होम पेज को दिखाना चाहिए, ये दिस इज होम पेज नहीं दिखाना चाहिए किसी भी तरीके से। और दूसरा कि जो हमारे एडमिन यूज़र अगर लॉगिन होते थे तो भी ये आ जाता था अगर हम रिडायरेक्ट करते थे। अब मैं आपको दोनों रिडायरेक्ट का ऑप्शन दिखाता हूँ। ये अभी लॉग आउट है, ये यूज़र लॉग आउट है और मैं इसे डायरेक्ट ओपन करता हूँ। कंट्रोल सी किया, Python manage dot P Y run server किया और हमने क्लिक किया, ये देखिए ओके।
ओके, यहाँ से हमने डेटा रिमूव कर दिया था, सो हमें यहाँ पे डेटा ऐड करना होगा। यहाँ पे हम डेटा ऐड कर रहे हैं, हमने रिमूव कर दिया था तो ये डेटा ऐड कर रहे हैं और वापस से हम यहाँ पे रिफ्रेश करते तो ये होम पेज पे आ गया। अगर मैं फिर से ओपन करूँ, कंट्रोल सी, और हम फिर से रन सर्वर करें और लिंक पे क्लिक करेंगे, लिंक पे क्लिक किया तो देखेंगे ये अब ये मेन पेज पे आ रहा है। मतलब अब आपको लिंक पे क्लिक करना है, ये मेन पेज पे आएगा डायरेक्ट, क्योंकि हमने सेट कर दिया। अब अगर हमने एडमिन से लॉगिन कर लिया, ठीक है, जैसे कि हमने ये एडमिन से लॉगिन कर लिया, तो इसका एक सेशन स्टार्ट हो जाता है हमारे ब्राउज़र में। तो ये सेशन अब हमारे ब्राउज़र पे स्टार्ट है कि एक एडमिन यूज़र है, ठीक है। और हमने क्या किया कि इसे रिमूव करके इंटर करना चाहिए, वापस से आ जाता है। अगर मैं इसे क्लिक करके हटा दूं और वापस से हम यहाँ पे, अ, इस लिंक पे क्लिक करके जाएं, तो अभी मेरा ब्राउज़र जो है वो समझ रहा है कि एडमिन यूज़र क्या है, लॉगिन है, उसका सेशन स्टार्ट है। तो जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे तो ये वापस से एडमिन पे ही ले जाएगा, ना कि होम पेज पे। जबकि अगर आप लॉग आउट रहेंगे, जैसे कि आप देखें अभी आप यहाँ से लॉग आउट हैं, तो अगर आप जाएंगे इस डैशबोर्ड पे, जैसे कि मैं वापस से क्लिक करता हूँ, अभी आप लॉग आउट हैं, सेशन नहीं है, तो आप होम वाले पे आते हैं। मतलब समझ में आ गया कि अगर एडमिन यूज़र लॉगिन रहेगा तो उसके एडमिन के डैशबोर्ड पे ऑटोमेटिक चला जाएगा। तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। नेक्स्ट क्लास में हम बात करेंगे कि अगर एडमिन लॉगिन हो और प्रोफाइल पे क्लिक करने पे ये एरर क्यों आती है। जैसे कि अभी एडमिन लॉगिन है और अगर हम प्रोफाइल वाले सेक्शन को ओपन करें ये <coughs> तो ये एरर क्यों आ रही है ना। यानी कि हम किसी भी, अ, डेटा को एक्सेस यहाँ से नहीं करने देंगे जो कि हमारे लिए एरर जनरेट कर रहा हो। हम इसे एक्सेस करने ही नहीं देंगे यहाँ से, ताकि हमारा एरर जनरेट करे। हम, हम, हम सबके आगे क्या डाल देंगे, अ, कुछ कन-, वो कुछ फंक्शन वगैरह यूज़ करेंगे, जिससे क्या होगा कि वो हमारी से, अ, उस फंक्शन को रीड ही नहीं करेगा तो एरर नहीं देगा। मैं आपको प्रोफाइल वाले सेक्शन में दिखा देता हूँ क्या है प्रोफाइल। ये प्रोफाइल पेज ये है, यहाँ पे ये यूज़र को गेट कर रहा है, यहाँ तक सही है, बट जब यूज़र प्रोफाइल गेट करने की बारी आएगी तो वो गेट नहीं कर पाएगा। पर हम यूआरएल तो कहीं भी कॉल कर सकते, किसी को भी कॉल कर सकते, तो इन सबको मैं रोकूंगा कि इस यूआरएल को सिर्फ और सिर्फ यूज़र वाले यूज़र ही गेट कर पाएँ, एडमिन यूज़र नहीं। मतलब सिंपल यूज़र इसको कॉल कर पाए, एडमिन यूज़र नहीं। तो इन सब के लिए हम यहाँ पे चेक वाला लगाएंगे। <coughs> ठीक है, जैसे कि या तो हम कुछ मैसेज दिखाएंगे या फिर हम कैसे भी करके इस सॉल्यू इस एरर को सॉल्व करेंगे। ठीक है, कि ये यूज़र प्रोफाइल डजंट मैचिंग क्यों आ रहा, ये किसी भी एंगल से यहाँ पे नहीं आना चाहिए। ठीक है, तो हमारा ये दोनों एरर यही था। यहाँ पे दिस इज होम पेज क्यों आ रहा, तो इसको हमने सॉल्व किया। तो मिलते हैं कल दूसरे एरर के साथ। अगर आपको भी कोई न्यू एरर आ रहा हो तो आप हमें पोस्ट कीजिए, आप हमें बताइए। आप हमारे अगर कोई कॉन्टैक्ट नंबर वगैरह है तो आप उस पर बताइए कि आपको क्या एरर आ रहा है। वैसे मैं यहाँ पे कमेंट सेक्शन भी एक ओपन करने वाला हूँ जिस पे आप बता सकते हैं कि आपको क्या एरर गेट हो रहा, तो कमेंट आपके लिए सही रहेगा यहाँ से, तो हम आपसे कनेक्ट हो पाएंगे अच्छे से। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep learning and keep exploring. Thanks for watching.